Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान में टॉपिक वाइज टॉप इंपोर्टेंट 100 प्रश्नों की एक सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें आपको प्रत्येक टॉपिक के 100 प्रश्न दिए जाते हैं जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों, आज अपने टॉपिक का नाम है राजस्थान के प्रमुख संत संप्रदाय। तो मैं आज आपके लिए संत संप्रदाय से संबंधित 100 प्रश्न लेके आया हूं जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को दोस्तों आपको रटना है और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, बेल आइकन को दबाना है, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करना है। दोस्तों, अगर आपने पिछली जो क्लासें हैं, 16 क्लासेज अभी तक हो चुकी है, मैं आपको 16 टॉपिक के 1600 प्रश्न अभी तक करवा चुका हूं। अगर आपने उन प्रश्नों को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन नाम से फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहां जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। तो यहाँ पे देखिए, पहला प्रश्न है संत संत संप्रदाय से संबंधित। देखिए, संत दरियाव जी का संबंध है, तो संत दरियाव जी का जो संबंध है वो किससे है? चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से देख लो दोस्तों और मन में उत्तर सोच लिया करो कि क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर। देखिए, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है राम स्नेही मत। राम स्नेही मत से संबंधित है संत दरियाव जी। अब कैसे संबंधित है तो देखिए, एक शाखा है राम स्नेही संप्रदाय की एक शाखा है जिसका नाम है दोस्तों रेण, मेड़ता में पड़ती है। मेड़ता कहां पर? नागौर में। यानी कि जो ये रेण शाखा है इसके संस्थापक हैं संत दरियाव जी। ठीक है, तो इस प्रश्न का right answer the number option हो जाएगा। आगे देखिए, संत पीपा के बचपन का नाम क्या था? तो दोस्तों संत पीपा के बचपन का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रताप सिंह। ठीक है, प्रताप सिंह खींची, याद रखना प्रताप सिंह खींची है, ये संत पीपा का बचपन का नाम था। ये गागरोन झालावाड़ के राजा थे। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और संत पीपा है ये दर्जी समाज के प्रमुख देवता माने जाते हैं, तो इसमें एन नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, तीन नंबर का प्रश्न, धोली दूब ग्राम किस संप्रदाय से संबंधित है? धोली दूब ग्राम किस संप्रदाय से संबंधित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप सभी को पता होना चाहिए। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, तो वो है दोस्तों इसमें लालदासी संप्रदाय से संबंधित है। ठीक है, the number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, चार नंबर का प्रश्न है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे निम्बार्क संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ स्थित है तो वो कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सलेमाबाद अजमेर में। कहाँ पर है? सलेमाबाद अजमेर में। और निम्बार्क संप्रदाय के जो संस्थापक हैं वो परशुराम जी माने जाते हैं और इनका मेला है वो दोस्तों भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को लगता है। तो इसका राइट आंसर the number का ऑप्शन सलेमाबाद अजमेर। नेक्स्ट है पांच नंबर का प्रश्न है, संत मावजी की पीठ कहाँ स्थित है?
तो दोस्तों संत मावजी की पीठ है वो है साबला ग्राम डूंगरपुर में। साबला ग्राम डूंगरपुर में संत मावजी की पीठ स्थित है, जो कि आपको इसमें याद रखनी है, ठीक है। कहाँ पर? तो दोस्तों सीधा सा आपको याद रखना है संत मावजी डूंगरपुर, ठीक है, साबला डूंगरपुर में, ठीक है। इनको दोस्तों श्री कृष्ण की पूजा निष्कलंक अवतार के रूप में की थी, ठीक है। तो इन्होंने निष्कलंक संप्रदाय भी चलाया था, तो ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है। दादू पंथ के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो दोस्तों कौन सा कथन है वो इसमें सत्य नहीं है, दादू पंथ के बारे में अपने को बताना है, ठीक है। देखिए दोस्तों इसमें पहला कथन देखिए, दादू पंथ की मुख्य पीठ नरेना नरेना जयपुर में स्थित है। दोस्तों बिल्कुल सही है, दादू पंथ की जो प्रमुख पीठ है वो नरेना जयपुर में है, ठीक है। देखिए दादू पंथ मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते हैं, तो दोस्तों बिल्कुल सही है, दादू पंथ है ये मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों इसमें दादू पंथ मृतकों के शव को जलाने में विश्वास करते हैं, ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा, ठीक है, ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों देखिए मृत शरीर को खाने के लिए छोड़ देते हैं, ठीक है, जैसे पशु पक्षी और ये पक्षी वगैरह ये खाते हैं ना, ठीक है, तो ये जलाने में विश्वास नहीं रखते, ये दोस्तों मृत शरीर व्यक्ति के शरीर को खाने के लिए छोड़ देते हैं, ठीक है, जैसे जानवर वगैरह कोई पक्षी वगैरह खा ले। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, क्योंकि यहाँ पे जलाने के लिए इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। चौथा देखिए इसमें खाकी दादू पंथ की एक शाखा है, तो दोस्तों ये इसमें बिल्कुल सही है, ठीक है, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। सात नंबर का प्रश्न देखिए, जाम्भोजी जहां प्रवचन करते थे वह क्या कहलाता था? तो दोस्तों देखिए जाम्भोजी का जो जन्म है वो पीपासर नागौर में एक पंवार राजपूत परिवार में हुआ था। इन्हें विष्णु जी का अवतार है वो माना जाता है। और मुकाम बीकानेर में जाम्भोजी का मंदिर बना हुआ है और समराथल बीकानेर में इन्होंने अपने अनुयायियों को उनतीस उपदेश दिए थे, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सथारी, ठीक है। जाम्बो जाम्भोजी जहां प्रवचन करते थे वह क्या कहलाता था? सथारी कहलाता था। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो वो है संत हरिदास।
संत हरिदास। सौ नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आपको कसम है, ये आपको सौ के सौ प्रश्न है, इसका टेस्ट दे देना है। अगर आप ये सौ प्रश्न देख लेते हैं तो दोस्तों आपको ये टॉपिक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मुझे पता है आपको संत संप्रदाय का जो टॉपिक है वो सबसे हार्ड लगता है, तो ये सौ प्रश्न देख लीजिए, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। ठीक है, देखिए सहजोबाई के गुरु कौन थे? तो दोस्तों सहजोबाई के गुरु थे चरणदास जी। कौन थे? चरणदास जी हैं, ये सहजोबाई के गुरु थे। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। दस नंबर प्रश्न है इसमें देखिए, राम स्नेही संप्रदाय के संस्थापक संत रामचरण के गुरु कौन थे? राम स्नेही संप्रदाय के संस्थापक संत रामचरण के गुरु कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कृपाराम। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कृपाराम। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें नारायणा, ठीक है, नारायणा का जाना माना केंद्र है तो दोस्तों कौन सा है? तो नारायणा का जाना माना केंद्र है वो है दोस्तों दादू पंथ। ठीक है, यानी कि नारायणा जयपुर में दादू पंथ का दोस्तों मुख्य स्थल है, तो इसका सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए भरतरी की गुफा स्थित है, तो दोस्तों भरतरी की गुफा स्थित है तो दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? तो ये बघेरा गांव अजमेर में, बघेरा गांव अजमेर में भरतरी की गुफा स्थित है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, परशुराम जी गौड़ ने किस संप्रदाय के विचारों के प्रचारार्थ परशुराम सागर नामक ग्रंथ की रचना की? परशुराम जी गौड़ ने किस संप्रदाय के विचारों के प्रचारार्थ परशुराम सागर नामक ग्रंथ की रचना की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें निम्बार्क। ठीक है, निम्बार्क संप्रदाय के एक निम्बार्क संप्रदाय है, इसकी जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई थी? तो वो है परशुराम के द्वारा सलेमाबाद अजमेर में। आगे देखिए इसमें चौदह नंबर का प्रश्न है, सिम्बुदड़ा व कोंडा क्या है? तो दोस्तों सिम्बुदड़ा व कोंडा क्या है? तो ये दोस्तों संत जसनाथ जी से संबंधित ग्रंथ है सिम्बुदड़ा और कोंडा। ठीक है, और इसमें यानी कि इन ग्रंथों में संत जसनाथ जी के उपदेशों का संग्रह मिलता है, यह आपको इसमें याद रखना है। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में शैव धर्म की प्राचीनतम जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? राजस्थान में शैव धर्म की प्राचीनतम जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है दोस्तों कहाँ से? तो ये नाथ प्रशस्ति से। तो इसका राइट आंसर the number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सोलह नंबर का प्रश्न है, रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? तो वो है दोस्तों अग्रदास। कौन है? अग्रदास। देखिए कृष्णदास जी पहारी ने गलता जयपुर में रामानंदी संप्रदाय की प्रमुख पीठ स्थापित की।
कृष्णदास जी पयहारी के ही शिष्य अग्रदास जी ने रेवासा ग्राम सीकर में अलग पीठ स्थापित की, ठीक है, और रसिक संप्रदाय के नाम से अलग और नए संप्रदाय की शुरुआत की थी अग्रदास जी ने। तो इसका राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, नांगला पीठ किस संप्रदाय से संबंधित है? तो दोस्तों नांगला पीठ किस संप्रदाय से संबंधित है? तो ये दोस्तों लाल दासी संप्रदाय से संबंधित है नांगला पीठ है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। लालदास जी का जन्म धोली धूप गांव अलवर में हुआ। लालदास जी को ज्ञान की प्राप्ति तिजारा अलवर, प्रधान पीठ नंगला जहाज भरतपुर में है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका लालदासी संप्रदाय बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन है? तो दोस्तों पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक हैं वो है वल्लभाचार्य। कौन है? वल्लभाचार्य हैं, ये पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक हैं, ठीक है। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी रचना संत मीराबाई की नहीं है? तो यहाँ पे देखिए मीराबाई की रचना है वो दोस्तों कौन सी नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दयाबोध, आपको यहाँ पे दयाबोध दिख रहा है ना, तो दयाबोध तथा विनय मल्लिका, ठीक है, एक ग्रंथ की रचना संत दयाबाई के द्वारा की गई थी। और मीराबाई की प्रमुख रचनाओं में दोस्तों देखिए टीका राग गोविंद, नरसिंह मेहता की हुंडी, रुक्मणी मंगल, ठीक है, तो ये तीनों ग्रंथ हैं ये दोस्तों मीराबाई के हैं, लेकिन दयाबोध है ये ग्रंथ दयाबाई का है, तो इसमें इसका राइट आंसर हो जाएगा सही नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। यहाँ पे क्या पूछा गया है कि मीराबाई का कौन सा ग्रंथ नहीं है, तो सही नंबर ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए, निम्न में से किस संत को ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने सुल्तान उल तरीकीन की उपाधि दी? निम्न में से किस संत को ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने सुल्तान उल तरीकीन की उपाधि दी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों शेख हमीदुद्दीन नागौरी। शेख हमीदुद्दीन नागौरी। देखिए हमीदुद्दीन नागौरी को उनके संयम और धार्मिकता के कारण ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने सुल्तान उल तरीकीन यानी कि सन्यासियों के सुल्तान की उपाधि दी। भारत में अजमेर के बाद नागौर में दूसरा सबसे बड़ा उर्स हमीदुद्दीन नागौरी का लगता है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 21 नंबर प्रश्न है, जहां दादू ने अपना अंतिम समय बिताया था उस स्थान का नाम क्या था? तो दोस्तों उस स्थान का नाम था नारायणा। और नारायणा कहाँ पर है? तो दोस्तों ये जयपुर में है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। दादू पंथ की स्थापना पंद्रह सौ चौवन ईस्वी में हुई थी और दादू दयाल जी है वो पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में सांबर आ गए थे, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और दादू जी का जो जन्म है ये कहाँ पर हुआ था? अहमदाबाद में। और राजस्थान का कबीर किसे कहा जाता है? तो ये दादू जी को ही कहा जाता है। आगे देखिए, किस लोक संत की समाधि स्थल पर उनकी पत्नी की याद में भंवरी ओढ़नी हमेशा चढ़ी रहती है? किस लोक संत की समाधि स्थल पर उनकी पत्नी की याद में भंवरी ओढ़नी हमेशा चढ़ी रहती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जसनाथ जी। ठीक है, जसनाथ जी, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए जसनाथ जी ने 24 वर्ष की आयु में कतरियासर बीकानेर में जीवित समाधि ली थी। ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। और दोस्तों देखिए इनकी समाधि स्थल पर इनकी पत्नी सती काजल दे, क्या नाम है दोस्तों याद रखना, काजल दे। ठीक है, काजल दे की याद में दोस्तों भगवी चादर, ठीक है, यानी कि भंवरी ओढ़नी, दोस्तों भगवी चादर के नीचे भंवरी ओढ़नी हमेशा चढ़ी रहती है। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें तेईस नंबर प्रश्न है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र किस संप्रदाय से संबंधित है? ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र किस संप्रदाय से संबंधित है? तो दोस्तों ये वैष्णव संप्रदाय से संबंधित है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसने गुरु गोरखनाथ से दीक्षा ली थी? निम्नलिखित में से किसने गुरु गोरखनाथ से दीक्षा ली थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें जाम्भोजी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा जाम्भोजी। आगे देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न है, किस संत ने मुस्लिम आक्रमणकारी नादिर शाह के आक्रमण की पहले से भविष्यवाणी की थी? तो कौन से संत ने दोस्तों नादिर शाह के आक्रमण की पहले से भविष्यवाणी की थी? तो वो है दोस्तों इसमें संत चरणदास जी, संत चरणदास जी। तो इसका राइट आंसर the number का ऑप्शन हो जाएगा। देखिए चरणदास जी ने भारत पर नादिर शाह के आक्रमण की भविष्यवाणी की थी। चरणदास जी का जन्म डेहरा गांव अलवर में हुआ था। ठीक है, आगे देखिए छब्बीस नंबर प्रश्न है, लसोड़िया आंदोलन के प्रणेता कौन थे? लसोड़िया आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों संत मावजी। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। संत मावजी ने मेवाड़ व वागड़ क्षेत्र में भीलों की भीलों में जागृति हेतु यह आंदोलन चलाया था। The number का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस संप्रदाय में जुगल सरकार सीताराम की पूजा की जाती है? कौन सी जी, कौन से संप्रदाय में जुगल सरकार सीताराम की पूजा की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रामानुज संप्रदाय। तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। ठीक है, और आगे देखिए दोस्तों इसमें 28 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन दादूपंथी उप संप्रदाय नहीं है? निम्नलिखित में से कौन दादूपंथी उप संप्रदाय नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है चंडाल। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा चंडाल। आगे देखिए उनतीस नंबर प्रश्न है, दादू पंथ का साहित्य किस भाषा में संग्रहित है?
दादू पंथ का साहित्य किस भाषा में संग्रहित है? तो ये दोस्तों संग्रहित है ढूंढानी भाषा में। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ढूंढानी भाषा। तीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित संतों में से कौन जन्म से मुसलमान थे? तो दोस्तों अपने को बताना है कि निम्नलिखित संतों में से कौन जन्म से मुसलमान थे? तो वो है दोस्तों लालदास जी। लालदास जी हैं ये दोस्तों जन्म से मुसलमान थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है छः नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें इकतीस नंबर प्रश्न है, यहाँ पे देखिए दोस्तों अपने को सुमेलित करना है और सुमेलित में बताना है कि इसमें कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जसनाथ जी का जो संबंध है वो तो आप सभी को पता होगा, कतरियासर बीकानेर से संबंधित रखते हैं जसनाथ जी, और इनका प्रमुख केंद्र भी दोस्तों कहाँ पर है? कतरियासर बीकानेर में। यहाँ पे देखिए शीतला जी, यानी कि शीतला माता जी की बात हो रही है यहाँ पे, तो सीधा सा है जी, ये चाकसू जयपुर में इनका मंदिर बना हुआ है, तो यानी कि दो का दो हो जाएगा। जाम्भोजी, जाम्भोजी देखिए इनका जो मुख्य मंदिर है वो दोस्तों मुकाम नोखा बीकानेर में, ठीक है। तो यहाँ पे जाम्भोजी के सामने तीन आ जाएगा, ठीक है। और जीर्ण माता बचा, तो जीर्ण माता का जो मंदिर है वो कहाँ पर है? रेवासा सीकर में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है चार दो तीन एक, चार दो तीन एक। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संत लालदास के लिए अच्छी तरह से जाने जाते हैं, संत लालदास के लिए अच्छी तरह से जाने जाते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सांप्रदायिक सद्भाव। तो इसका राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन हो जाएगा सांप्रदायिक सद्भाव। आगे देखिए, निम्न में निम्न को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए संत का जन्म दे रखा है और स्थान दे रखा है। अपने को दोस्तों यहाँ पे क्या करना है कि दोस्तों कौन से संत का जन्म है वो कहाँ पर हुआ था वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों रामदास जी, और रामदास जी का जन्म है वो दोस्तों कहाँ पर हुआ था? तो वो है बीकम कौर। कहाँ पर हुआ था? बीकम कौर में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और जसनाथ जी का जन्म है ये दोस्तों कहाँ पर हुआ था? तो ये कतरियासर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कतरियासर बीकानेर में। और संत दरियाव जी का जो जन्म है वो दोस्तों जैतारण पाली में हुआ था। और चरणदास जी, चरणदास जी का जो जन्म है वो दोस्तों डेहरा में हुआ था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक इस प्रश्न का राइट आंसर। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। आगे देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, सलेमाबाद में निम्बार्क निम्बार्काचार्य पीठ की स्थापना किसने की? सलेमाबाद में निम्बार्काचार्य पीठ की स्थापना किसने की?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है परशुराम देव ने, ठीक है। जो सलेमाबाद में निम्बार्काचार्य की पीठ है वो दोस्तों अजमेर में है और इसकी स्थापना है वो दोस्तों परशुराम जी के द्वारा की गई थी। तो इसमें ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। पैंतीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान के प्रमुख संत तथा उनके द्वारा स्थापित संप्रदायों के संबंध में कौन सा युग्म सही है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे रामचरण जी के द्वारा राम स्नेही संप्रदाय शाहपुरा में स्थापित की गई थी, बिल्कुल सही है। लालगिरी जी के द्वारा दोस्तों अलखिया संप्रदाय, लालगिरी जी के द्वारा दोस्तों अलखिया संप्रदाय बीकानेर में स्थापित किया गया था, बिल्कुल सही है। हरिदास जी के द्वारा दोस्तों निरंजनी संप्रदाय, ठीक है, हरिदास जी के द्वारा निरंजनी संप्रदाय स्थापित किया गया था, बिल्कुल सही है। और संत दास जी के द्वारा गुंदड़ संप्रदाय स्थापित किया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें एक दो तीन चार, यानी कि इसमें सारे के सारे ही सही सुमेलित हैं। तो यहाँ पे देखिए अपने उत्तर निम्न कूटों की सहायता से दीजिए, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा the number का ऑप्शन ए बी सी द सभी युग में सही है। देखिए सौ के सौ प्रश्न देखने हैं, अभी अपने पैंतीस ही प्रश्न हुए हैं, ठीक है, रटने हैं इन प्रश्नों को, पूरा देखोगे तो आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा ही। आगे देखिए निम्न में से कौन दादू पंथ की शाखाओं में सम्मिलित नहीं है? तो कौन दादू पंथ की शाखाओं में सम्मिलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गौड़ीय, ठीक है। तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सैंतीस नंबर प्रश्न है, शक्कर पीर बाबा के नाम से प्रसिद्ध हजरत हाजिब शक्कर बादशाह की दरगाह स्थित है। शक्कर पीर बाबा के नाम से प्रसिद्ध हजरत हाजिब शक्कर बादशाह की दरगाह स्थित है। तो दोस्तों ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों नरहड़ में। कहाँ पर? नरहड़ में। तो इसका ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नरहड़, ठीक है। आगे देखिए इसमें अड़तीस नंबर प्रश्न है, कौन सा युग में गलत सुमेलित है? तो यहाँ पे देखिए कौन सा युग में गलत सुमेलित है, तो यहाँ पे देखिए पाबूजी कोलूमंड जोधपुर बिल्कुल सही है, तेजाजी खड़नाल बिल्कुल सही है, तेजाजी का जन्म है वो खड़नाल में हुआ था। और मल्लीनाथ जी यहाँ पे गागरोन दे रखा है जो कि इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। दोस्तों मल्लीनाथ जी का नाम आपने सुना होगा, तलवाड़ा बाड़मेर, ठीक है, यहाँ पे गागरोन गलत दे रखा है, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन। और रामदेव जी रामदेवरा में इनका प्रमुख मंदिर है, ठीक है, तो इसका छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें उनचालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक थे? तो निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक दोस्तों संत हरिदास जी थे।
ठीक है, द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चालीस नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य जसनाती संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों अग्नि नृत्य का नाम आपने सुना होगा और कतरियासर बीकानेर में दोस्तों जसनाती संप्रदाय के द्वारा ये अग्नि नृत्य किया जाता है। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वल्लभ संप्रदाय की एक महत्वपूर्ण पीठ स्थित है। वल्लभ संप्रदाय की एक महत्वपूर्ण पीठ स्थित है, तो ये कहाँ पर है? तो ये नाथ द्वारा में है। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नाथ द्वारा। आगे देखिए, परिणामी संप्रदाय के उपदेश किस ग्रंथ में संग्रहित हैं? परिणामी संप्रदाय के उपदेश किस ग्रंथ में संग्रहित हैं? तो दोस्तों ये है कुजलम स्वरूप में। कुजलम स्वरूप ग्रंथ में दोस्तों परिणामी संप्रदाय के उपदेश हैं वो संग्रहित हैं। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संत मावजी का जन्म स्थल कौन सा है? तो दोस्तों मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, सबला डूंगरपुर में दोस्तों संत मावजी का जन्म हुआ था। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। तो तेरह पंथ के प्रवर्तक कौन रहे हैं? तो वह है भीखन जी। भीखन जी हैं, ये तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल है। राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल है, तो वो कौन सा है? तो वो है इसमें नाथ द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें छियालीस नंबर प्रश्न देखिए, इसमें अब्दुल पीर की दरगाह कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अब्दुल पीर की दरगाह है, ये बांसवाड़ा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? बांसवाड़ा में। वह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संत पीपा के गुरु कौन थे? तो दोस्तों संत पीपा के गुरु हैं ये कौन थे? तो वो थे दोस्तों रामानंद जी। कौन थे? रामानंद हैं, ये संत पीपा के गुरु थे। इनका जो वास्तविक नाम क्या था संत पीपा का? तो प्रताप सिंह खींची। ठीक है, ये गागरोन झालावाड़ के राजा थे। नेक्स्ट है, दादू पंथ की मुख्य गद्दी कहाँ है? तो दोस्तों ये नारायणा में स्थित है। नारायणा कहाँ पर है? जयपुर में। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन की सूफी सिलसिला से संबंधित है। तो यहाँ पे देखिए अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन किस सूफी सिलसिला से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चिश्ती सिलसिला से। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, रेण का संबंध है। तो दोस्तों मैंने आपको पहला ही पहला प्रश्न बताया था, इसमें देखिए जो राम स्नेही संप्रदाय है, ठीक है, इसमें जो रेण शाखा है नागौर में, उसके दोस्तों संस्थापक संत दरियाव जी थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राम स्नेही संप्रदाय की शाखा है ये रेण शाखा। ठीक है, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, यहाँ पे बहुत ही अच्छा प्रश्न है, राजस्थान के किस संत और रामानंद के शिष्य ने अपने राज्य को त्याग कर गुरु मंडली में सम्मिलित हुए? तो वो कौन थे? तो वो थे दोस्तों संत पीपाजी, जिनका नाम क्या था? प्रताप सिंह खींची। सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सही युग में सुमेलित कीजिए, सही युग में सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे ये प्रश्न रिपीट हुआ है। देखिए, जसनाथ जी कतरियासर बीकानेर में, शीतला माता चाकसू जयपुर में, जाम्भोजी मुकाम नोखा बीकानेर और जीण माता का मंदिर है दोस्तों ये रेवासा ग्राम सीकर में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें देखिए क्या था, चार दो तीन एक, चार दो तीन एक, यानी कि ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, राम स्नेही संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ स्थित है? तो इसकी प्रधान पीठ स्थित है दोस्तों शाहपुरा, ठीक है, भीलवाड़ा में। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें चौवन नंबर प्रश्न है, आचार्य तुलसीदास ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात कब किया? तो ये अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात है ये उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में किया। बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ राजस्थान में कहाँ स्थित है? निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ राजस्थान में सलेमाबाद अजमेर में स्थित है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें छप्पन नंबर प्रश्न है, मलूकनाथ किस पंथ के साधु थे? मलूकनाथ किस पंथ के साधु थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें गरीबदासी पंथ के साधु थे मलूकनाथ जी। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? तो रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक है वो दोस्तों अग्रदास जी थे और रेवासा में इन्होंने यानी कि रेवासा ग्राम सीकर में इन्होंने इस संप्रदाय की स्थापना की थी। तो इसका राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा मीराबाई का जन्म स्थान है? तो यहाँ पे मीराबाई का जन्म स्थान है वो दोस्तों कुड़की है। कौन सा है? कुड़की। कुड़की में मीराबाई का जन्म हुआ था। आगे देखिए, सहजोबाई का गुरु कौन था? तो दोस्तों सहजोबाई का गुरु था इसमें कौन? चरणदास जी, ये सहजोबाई के गुरु थे। आगे देखिए दोस्तों, और अगला प्रश्न बहुत ही शानदार लेवल का है। इसमें देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। एक तरफ राम स्नेही संप्रदाय की शाखा है और दूसरी तरफ प्रवर्तक है। तो यहाँ पे देखिए, राम स्नेही संप्रदाय की जो सिंहथल शाखा है इसके दोस्तों संस्थापक थे संत हरिराम दास जी। और मेड़ता रेण में दोस्तों रेण शाखा है, इसके प्रवर्तक थे दोस्तों संत दरियाव जी। और खेड़ापा शाखा के दोस्तों संस्थापक थे संत रामदास जी। और शाहपुरा, शाहपुरा जो शाखा है, इसके दोस्तों संस्थापक थे संत रामचरण जी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो चार तीन एक, दो चार तीन एक इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, नारी संत दयाबाई शिष्य थी, तो किस किस शिष्य थी नारी संत दयाबाई? तो यानी कि दयाबाई है वो किस किस शिष्य थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो है दोस्तों इसमें देखिए संत चरणदास जी की ये शिष्या थी। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें बासठ नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जसनाती संप्रदाय का मुख्य केंद्र है? तो वो है दोस्तों कतरियासर बीकानेर, ठीक है, कतरियासर बीकानेर में जसनाती संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तिरसठ नंबर प्रश्न, इसमें देखिए काजी हमीदुद्दीन सुहरावर्दी को किस स्थान पर सर्वप्रथम काजी बनाया गया था? काजी हमीदुद्दीन सुहरावर्दी को किस स्थान पर सर्वप्रथम काजी बनाया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नागौर में बनाया गया था। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के किस संत द्वारा सत्यभामा जी नु रूषण की रचना की गई? यानी कि कौन से संत के द्वारा सत्यभामा जी नु रूषण नामक ग्रंथ की रचना की गई? तो वो है मीराबाई के द्वारा। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न स्थानों में से संत रैदास का जन्म कौन सा है? तो दोस्तों संत रैदास जी का जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था बनारस में। बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बनारस में। नेक्स्ट है, संत पाबू जी के शिष्य मुख्यतः हैं। संत पाबू जी के शिष्य मुख्यतः हैं तो वो है दोस्तों रेबारी जाति के। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, रेबारी जाति। आगे देखिए, एक शासक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित थे? एक शासक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों गागरोन से संबंधित है। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है अपने को दोस्तों, इसमें सुमेलित करना है और फिर कूट भाषा में उत्तर बताना है। तो यहाँ पे देखिए एक तरफ तो दोस्तों ये दो दरगाह दे रखी है, ठीक है, ये, और दूसरी तरफ दोस्तों इनका स्थान है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों शेख हमूदुद्दीन मिठे साहब अली की दरगाह दोस्तों ये कहाँ पर है? तो ये गागरोन झालावाड़ में है। और मौलाना जियाउद्दीन ये दरगाह कहाँ पर है? तो ये दोस्तों जयपुर में है। और शेख नजमुद्दीन की दरगाह है ये दोस्तों फतेहपुर में है। और शेख बाबा इसहाक ये दोस्तों खाटू में है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दो एक चार तीन, दो एक चार तीन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए 69 नंबर प्रश्न, जोधपुर में महामंदिर राजस्थान के किस संप्रदाय की प्रमुख गद्दी है? तो ये दोस्तों नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी है दोस्तों जोधपुर में महामंदिर। नेक्स्ट है, किस सूफी संत ने नागौर के पास सुचाल गांव में अपना केंद्र बनाकर शांतिपूर्वक प्रचार किया? किस सूफी संत ने नागौर के पास सुचाल गांव में अपना केंद्र बनाकर शांतिपूर्व प्रचार, शांतिपूर्वक प्रचार किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है शेख हमीदुद्दीन ने। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के कौन से प्रसिद्ध संत बीकानेर में कतरियासर से संबंधित हैं? राजस्थान के कौन से प्रसिद्ध संत बीकानेर में कतरियासर से संबंधित हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों, वो है जसनाथ जी, सिद्ध जसनाथ जी। तो इसका बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आर्य समाजी विचारधारा का संपोषक नहीं है? तो कौन सा आर्य समाजी विचारधारा का संपोषक नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राजपुताना गजट, the number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, संत माओ जी का संबंध है तो वो कहाँ से है? तो दोस्तों सबला ग्राम डूंगरपुर से संत माओ जी का संबंध है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें चौहत्तर नंबर प्रश्न है, पाबू जी को अवतार माना जाता है तो किसका अवतार माना जाता है? तो लक्ष्मण जी का अवतार माना जाता है पाबू जी को। बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गरीबदास जी, संतदास जी, जगन्नाथ जी, माधोदास जी आदि संतों का संबंध किस संप्रदाय से माना जाता है? तो दोस्तों दादू पंथ से माना जाता है इन सभी संप्रदायों को, ठीक है, इन सभी संतों का संबंध है वो दादू पंथ से माना जाता है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राम स्नेही संप्रदाय की शाहपुरा शाखा के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों सबको पता होना चाहिए वो है रामचरण जी। तो इसका right answer the number option हो जाएगा। आगे देखिए, वैष्णव संप्रदाय के पुष्टि मार्ग से संबंधित केंद्रों को चिन्हित कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे केंद्रों को चिन्हित करना है। वैष्णव संप्रदाय के पुष्टि मार्ग से संबंधित केंद्रों को चिन्हित करना है। तो दोस्तों दो है इसमें, एक तो नाथ द्वारा और एक है कांकरोली, ठीक है, ये दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है एक और दो। तो कूट भाषा में अपने को उत्तर बताना था, बाकी सलेमाबाद और ये देखिए दोनों गलत दे रखे हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर एक व दो यानी कि छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें अठहत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म इसमें सुमेलित नहीं है, ये दोस्तों अपने को इसमें बताना है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसलिए दोस्तों मैं आपको आज ये प्रश्न आपको बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे रैदास जी है ये निर्गुण भक्ति से संबंधित थे, और नानक जी ये भी निर्गुण भक्ति से संबंधित थे, ठीक है। सूरदास जी है ये दोस्तों सगुण भक्ति से संबंधित थे, लेकिन यहाँ पे पीपा के सामने सगुण भक्ति गलत दे रखा है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे निर्गुण भक्ति से संबंधित थे पीपा जी, ठीक है, ये रामानंद जी के शिष्य थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा the number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। आगे देखिए, संत पीपा जी का जन्म स्थान निम्न में से कौन सा है? तो वो है गागरोन झालावाड़, गागरोन झालावाड़, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों संत पीपा जी का जन्म हुआ था, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी रचना मीराबाई की है? तो यहाँ पे जो पदावली दे रखा है ये दोस्तों मीराबाई की रचना है, अन, बाकी अन्य सभी हैं वो मीराबाई की रचना नहीं है। मीराबाई की रचना कौन सी है? पदावली, इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात किया। तो दोस्तों उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में अणु आंदोलन, अणुव्रत आंदोलन चलाया था, ठीक है। ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बयासी नंबर प्रश्न है, बालीनंद जी के गुरु कौन थे? तो बालीनंद जी के गुरु थे दोस्तों दादू दयाल जी। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बिश्नोई संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों कौन थे बिश्नोई संप्रदाय के संस्थापक? तो वो है जाम्भोजी। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जाम्भोजी। आगे देखिए, तेरापंथी संप्रदाय किस धर्म से जुड़ा है? तेरापंथी संप्रदाय किस धर्म से जुड़ा है? तो ये जुड़ा है दोस्तों जैन धर्म से संबंधित है ये तेरापंथी संप्रदाय। A number option right answer. Next है, संत भूरीबाई अलख का कार्य क्षेत्र था। संत भूरीबाई अलख का कार्य क्षेत्र था, तो दोस्तों कौन सा था? तो वो है मेवाड़। बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मेवाड़। आगे देखिए, राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं। राजस्थान में तेरह पंथ के प्रवर्तक रहे हैं, तो दोस्तों कौन रहे हैं? तो वो है भीखन जी। The number option सही उत्तर। आगे देखिए, बाबू महाराज का मेला किस जिले में भरता है? तो दोस्तों बाबू महाराज का मेला है ये धौलपुर जिले में भरता है। कहाँ पर भरता है? धौलपुर जिले में। ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा दादू पंथ का उप संप्रदाय नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो सतनामी, सतनामी संप्रदाय है ये दोस्तों दादू पंथ का उप संप्रदाय नहीं है। तो इसमें the number sorry छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्राचीन राजस्थान में निम्न में से कौन सा क्षेत्र बौद्ध धर्म का प्रमुख क्षेत्र रहा है? तो बौद्ध धर्म का प्रमुख क्षेत्र दोस्तों इसमें बैराठ विराटनगर रहा है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की? तो अलखिया संप्रदाय की स्थापना है वो दोस्तों किसके द्वारा? लालगिरी के द्वारा की गई। तो इसका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लालगिरी। ठीक है, आगे देखिए, जिस समाज सुधारक ने अपने शिष्यों से उनतीस नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया? जिस समाज सुधारक ने अपने शिष्यों से उनतीस नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया तो वो कौन थे? तो वो थे दोस्तों इसमें सीधा सा है जाम्भोजी। तो इसका बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें निम्न को सुमेलित कीजिए, ठीक है। एक तरफ संप्रदाय है, दूसरी तरफ प्रमुख पीठ दे रखी है, यानी कि कौन से संप्रदाय की कौन सी पीठ है वो अपने को इसमें बताना है। तो यहाँ पे देखिए गरुड़ संप्रदाय, गरुड़ संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो दोस्तों दांतड़ा भीलवाड़ा में है, और नवल संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो दोस्तों जोधपुर में है। चरणदासी संप्रदाय की प्रमुख पीठ है वो है दोस्तों दिल्ली में, और आखलिया संप्रदाय की प्रमुख पीठ है वो बीकानेर में है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो एक तीन चार, दो एक तीन चार। तो यहाँ पे ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा दो एक तीन चार। आगे देखिए संत मीराबाई का बचपन का नाम था, तो दोस्तों संत मीराबाई का बचपन का नाम था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पेमल, ठीक है। तो इसमें ब नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा पेमल। आगे देखिए राजस्थान में उंदरिया पंथ किस किन में प्रचलित है? राजस्थान में उंदरिया पंथ किन में प्रचलित है? तो ये भीलों में प्रचलित है उंदरिया पंथ। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सूची फर्स्ट व सूची सेकंड को मिलान कीजिए। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए द्वारकाधीश मंदिर है वो कहाँ पर है? तो ये मंदिर है दोस्तों कांकरोली राजसमंद में। और श्रीनाथ जी का मंदिर है ये दोस्तों नाथ द्वारा में है। मथुरा जी का मंदिर है दोस्तों ये कोटा में है। और गोविंद देव जी का मंदिर है जयपुर में, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार दो एक तीन, चार दो एक तीन, यानी कि इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 96 नंबर प्रश्न है, संत जाम्भोजी, संत जाम्भोजी का जन्म स्थल कौन से जिले में है? तो वो है नागौर जिले में है संत जाम्भोजी का जन्मस्थल। आगे देखिए 97 प्रश्न, सन्यासियों के सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों हमीदुद्दीन नागौरी को सन्यासियों के सुल्तान के रूप में जाना जाता है। ए नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए नागौर किस सूफी संत की दरगाह के लिए प्रसिद्ध है? नागौर किस सूफी संत की दरगाह के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें हमीदुद्दीन के लिए, ठीक है। तो इसका right answer A number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान का उत्तर तोदात्री कहलाता है, तो राजस्थान का उत्तर तोदात्री कहलाता है दोस्तों वो है गलताजी जयपुर में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए मीरा ने अपना अंतिम समय किस जगह पर बिताया? तो दोस्तों द्वारिका में अपना अंतिम समय बिताया था संत मीराबाई ने। तो इसका the number sorry छह नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ये दोस्तों आज मैंने आपको जो टॉप सौ प्रश्न करवाए हैं संत संप्रदाय से संबंधित, आपको ये प्रश्न कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने पिछले जो सोलह टॉपिक हैं अगर आपने उनके प्रश्न नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन, इस नाम से दोस्तों आप फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहां जाके सारे के सारे प्रश्नों का टेस्ट जरूर दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।